Hello friends, welcome to TDA learning. My name is Pradeep Singh. और जैसा कि आपको पता है कि आने वाले दिसंबर मंथ में 22 से 23 दिसंबर के आसपास BIHAR DAROGA का एग्जाम होने वाला है। तो इसी के मद्देनज़र रखते हुए TDA LEARNING आपके लिए आज से डेली एक फुल लेंथ टेस्ट सीरीज लेके आएगा 100 क्वेश्चन का, ताकि आप अपना सेल्फ इवोल्यूशन कर सके कि आपकी तैयारी कहाँ तक पहुँची है। इसके साथ ही हम आपको डेली जीके डोज देंगे, मीन्स 50 क्वेश्चन सुबह 9 बजे और 50 क्वेश्चन रात को 9 बजे आपको यूट्यूब पे वीडियो के साथ पीडीएफ भी अवेलेबल मिलेगा, ताकि आप उन चीज़ों को अच्छे से पढ़ सकें। चलिए, तो टाइम को वेस्ट ना करते हुए पहला सेट हम स्टार्ट करते हैं और पहला सेट का पहला सवाल आपके स्क्रीन पे रहा। The Vedas contain all the truth was interpreted by. वेदों में भी सत्य है कि व्याख्या किसके द्वारा की गई थी? तो इसका जो राइट आंसर है वो है स्वामी दयानंद सरस्वती। स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा ये व्याख्या की गई थी। अब देखिए, इससे एक और सवाल बनता है। वो सवाल क्या बनता है कि स्वामी दयानंद सरस्वती ही वो थे जिन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी। तो आपसे पूछा जाएगा कि आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? आर्य समाज की स्थापना, समाज की स्थापना स्वामी दयानंद, दयानंद सरस्वती ने। तो एक सवाल आपका ये बन गया, ठीक है। चलिए अगला सवाल, इसका पीडीएफ भी आपको मिलेगा, ठीक है, सो डरने की जरूरत नहीं है। Question number two, uplift, uplift the backward class was the main programme of the. पिछड़े वर्गों का उत्थान किसका मुख्य कार्य था? तो इसका जो सही आंसर है वो है सत्य शोधक समाज, ऑप्शन नंबर बी। सत्य शोधक समाज का जो काम था वो पिछड़े वर्ग के लोगों को अपलिफ्ट करना, मतलब उनका उत्थान करना था। तो इससे और क्या-क्या सवाल बन सकता है कि सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो सत्य शोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फूले ने की थी, राइट। <clears throat> और इसका जो स्थापना हुआ था ये I think 24 सितंबर 1873 को था। आप एक बार चेक कर लीजिएगा, मैं श्योर हूँ 24 सितंबर 1873 को किया गया था। और इसका जो मेन पर्पस था, जो शूद्र थे, अनटचेबल थे, उनको मतलब उनका एक्सप्लॉयटेशन ना हो, उनको लोग दबाए नहीं, उससे बचाने के लिए सत्य शोधक समाज की स्थापना की गई थी, ठीक है। अगला सवाल, question number three, which Indian state is the largest in terms of the total land area, total area covered? तो इसका सही आंसर है, जो आंसर है वो राजस्थान। लैंड वाइज जो सबसे ज़्यादा एरिया है इंडिया में किसी स्टेट का, तो वो है राजस्थान। ये लगभग इंडिया का टोटल 10.4% लैंड एरिया है, मतलब मान के चलिए साढ़े तीन लाख स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है, साढ़े तीन लाख स्क्वायर किलोमीटर एरिया है इसका। इसके बाद जो आता है सेकंड में मध्य प्रदेश आता है, सेकंड में मध्य प्रदेश आता है, then आपका महाराष्ट्र आता है, then आपका यूपी आता है, ठीक है। तो ये आता है आपका राजस्थान, मध्य मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और देन यूपी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर पे आइए। अगला सवाल, Which one of the following party was founded by Subhash Chandra Bose? Question number four, Subhash Chandra Bose के द्वारा कौन सी पार्टी आपको की गई थी, स्थापित की गई थी? तो इसका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर डी, और इसको ही हम बोलते हैं ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक यानी ए I F B, ठीक है। ये लेफ्ट विंग नेशनलिस्ट पार्टी बोल सकते हैं, जिसका स्थापना नाइनटीन, ये इसका स्थापना 1939 आई थिंक है, 1939, 1939 में इसकी स्थापना सुभाष चंद्र बोस ने की थी, ठीक है। चलिए अगला सवाल क्वेश्चन नंबर पाँच, और क्वेश्चन नंबर पाँच आपके स्क्रीन पे रहा। Which of the following was not advocated by Mahatma Gandhi? निम्नलिखित में से किसकी वकालत महात्मा गांधी द्वारा नहीं की गई थी? ऑप्शंस आप भी अपने मन में पढ़ते जाइएगा, ठीक है, मैं सारे ऑप्शंस नहीं पढ़ूंगा, काफी समय लग जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर क्या है, बी, भारी उद्योग। इसकी वकालत महात्मा गांधी ने नहीं की थी, ठीक है। तो अगला सवाल चलिए, इसमें कुछ बताने के लिए है नहीं। महात्मा गांधी ने जो वकालत की थी, जो सबसे ज़्यादा की थी, आपको पता ही होगा, खादी की वकालत सबसे ज़्यादा की थी। अभी आपको ध्यान भी होगा, पटना में बना है खादी का संग्रहालय बना हुआ है, म्यूजियम बना हुआ है खादी वस्त्रों के लिए, काफ़ी बड़ा आउटलेट बना हुआ है, ठीक है। अभी रिसेंटली लास्ट मंथ में, इसी मंथ में इसकी ओपनिंग हुई है। चलिए अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सिक्स, और क्वेश्चन नंबर सिक्स ये है, one of the following was not associated with the Ghadar party. निम्नलिखित में से कौन गदर पार्टी से संबंधित नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर छः का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी है। क्या है सही आंसर? बाबा गुरदीत सिंह, यानी इसका सही आंसर है बाबा गुरदीत सिंह। तो सवाल बनता है कि भाई इनसे कौन-कौन एसोसिएटेड थे, तो ध्यान रखिएगा ये फाउंडेड जो बनाया गया था ये सोहन सिंह बखान और लाला हरदयाल द्वारा बनाई गई थी, और बाद में इसमें और भी लोग जुटे, और ये बना था, आपको मैं बता दूं 1913 में बना था, और ये सैन फ्रांसिस्को में बना था, ठीक है, सैन फ्रांसिस्को में बना था। इसको जो बनाया गया था वो आपको नाम बता दिया मैंने, सोहन सिंह थे और दूसरे लाला हरदयाल थे। तो यानी ये ध्यान रखिएगा, सोहन सिंह थे और लाला हरदयाल थे, ठीक है, ये दो लोग थे। बाद में ये भी आके जुड़े थे, ठीक है। ये एक जो नाम आपको दिख रहा है यहाँ पे मोहम्मद बरकतुल्लाह, ये भी बाद में आके इस पार्टी से ये जुड़ गए थे, इसलिए इनका नाम यहाँ पे दिया हुआ, ठीक है। अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर सात आपके स्क्रीन पे रहा है। Which bill can not originate in Rajya Sabha, किस विधेयक का उद्भव राज्यसभा में नहीं हो सकता है? ठीक है, तो जो क्वेश्चन नंबर सात का जो आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जिसको हम बोलते हैं मनी बिल। मनी बिल आपको पता है, मनी बिल जो आर्टिकल है वो आर्टिकल 110 में आता है मनी बिल। और मनी बिल, कोई भी बिल मनी बिल तभी हो सकता है जब स्पीकर ऑफ लोकसभा, ठीक है, लोकसभा जब उसको बोलेंगे कि ये मनी बिल होगा, ठीक है, लोकसभा का स्पीकर जब बोलेंगे तो वो मनी बिल होगा, ठीक है, इसमें राज्यसभा का कोई कंट्रोल नहीं होता है। चलिए अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर आठ, who can initiate the process of removal of president before the expiry of his term, जिसको आप महाअभियोग बोलते हैं। अपने कार्यकाल की समाप्ति से पहले राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया कौन शुरू कर सकता है? तो क्वेश्चन नंबर आठ का फटाफट ऑप्शन पढ़ लीजिए आप लोग। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, लोकसभा, ठीक है, लोकसभा से राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। क्लियर बात? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल, ऑप्शन सारे आप लोग पढ़िएगा, ठीक है, मैं सारे नहीं पढ़ूंगा, आप लोग सब पढ़िएगा। बाई कैमरल लेजिस्लेचर्स मीन्स, द्विसदनीय विधानमंडल का अर्थ है, मतलब अब देखिए इंडिया में ना टोटल ऐसे सात स्टेट हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा, सात स्टेट है जहाँ पे कि चलता है विधान। द्विसदनीय मतलब होता है विधानसभा, सॉरी विधानसभा विधान परिषद, मतलब लेजिस्लेटिव काउंसिल और लेजिस्लेटिव असेंबली। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर फटाफट बताइए क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी लोअर एंड अपर चैम्बर। जैसे आपका lower house and upper house होता है ना, राज्यसभा एंड लोकसभा, राज्यसभा को अपर हाउस बोलते हैं और लोकसभा को लोअर हाउस बोलते हैं। तो लोकसभा के जो मेंबर होते हैं डायरेक्ट हम लोग चुन के भेजते हैं और राज्यसभा के मेंबर्स को हम डायरेक्ट चुन के नहीं भेजते हैं। तो उसी तरह स्टेट में होता है जिसको हम बोलते हैं विधान परिषद और विधानसभा, जो लेजिस्लेटिव काउंसिल और लेजिस्लेटिव असेंबली, ठीक है। तो ऐसे सात राज्यों में है, जिसमें से कि महाराष्ट्र है, यूपी है और आपका बिहार है, then Jammu and Kashmir का तो अभी नहीं रहा, वो यूनियन टेरिटरी में आ गया। तो इस पे एक इसका मुझे आंसर आप लोग बताइए कमेंट करके कि अभी सात राज्य हैं या छः राज्य हैं, ठीक है, ऐसे जिसमें कि ये बाई कैमरल गवर्नमेंट का रूल है या बाई कैमरल गवर्नमेंट का सिस्टम चलता है, मतलब विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है, ठीक है। चलिए अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर दस आपके स्क्रीन पे रहा। दस, a growing country is one with their, एक विकासशील देश वो है जिनका कि rising GNP at constant price. इसका सही आंसर होगा rising GNP at constant price, सतत मूल्य पर बढ़ती जीएनपी, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर दस का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। <clears throat> अगला क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारह पे आइए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपके सामने है। The forty second sorry forty third session of the World Heritage Committee of UNESCO was held from thirtieth June to ten July दो हज़ार नाइनटीन। यूनेस्को के विश्व धरोहर समिति का तैंतालीसवां सत्र 30 जून से 10 जुलाई 2019 तक आयोजित किया गया था। तो 11 का जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर, बताइए फटाफट क्या हो सकता है। Option number A is the right answer, Baku, Azerbaijan गणराज्य, रिपब्लिक ऑफ अजरबैजान में इसका <clears throat> ऑर्गेनाइजेशन किया गया था। ठीक है, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर बारह, इसमें वर्ल्ड हेरिटेज साइट इंडिया में भी कुछ डिक्लेयर हुआ, वो भी देख लीजिएगा कौन कौन सा है, उसका सवाल बन सकता है। देन आइए क्वेश्चन नंबर बारह के ऊपर। <clears throat> Name the co-working venture recently acquired OYO Hotels and Homes. OYO Hotels आपको पता है इंडिया का फाउंडेड है ये ओयो होटल्स ग्रुप। इसका फुल फॉर्म पता है आपको ओयो का क्या होता है? काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ओयो का फुल फॉर्म होता है ओन योर ओन, मतलब आपका खुद का अपना, ओन योर ओन। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है ओयो का फुल फॉर्म। तो पूछा जा रहा है हाल ही में ओयो होटल और होम्स द्वारा अधिग्रहित सह कार्य उद्यम का नाम बताइए। तो क्वेश्चन नंबर बी का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, इनोव एट। अब ये इनोव एट के बारे में आपको, ये इनोव एट को वेंचर था जिसको इन्होंने मतलब एक्वायर कर लिया, बस इतना जान के रखिए, ज़्यादा कुछ इसमें जानना नहीं है। Then question number three, which of the following private sector lender has terminated and listed its 22 outstanding global depository receipts, जिसको G D R, G D R बोलते हैं, from the Luxembourg stock exchange. तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, HDFC ने हटाया है लग्जमबर्ग से स्टॉक एक्सचेंज से। ठीक है, तो right answer is HDFC। Clear बात। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारत ने अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन जूनियर विश्व कप में महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में दो स्वर्ण पदक जीते, यह कहां आयोजित किया गया था? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर क्या है बोल सकते हैं डी, यानी सुहेल, जर्मनी। सुहेल एक जगह है जर्मनी का जहां पे कि ये ऑर्गेनाइज किया गया था। तो ये दस मीटर एयर पिस्टल राइफल था और इसमें टोटल जो स्कोर हुआ था वो था आई थिंक 251.6 और इंडिया को गोल्ड मिला था। ठीक है, और इसमें काफ़ी नाम हुआ था लास्ट टाइम, आपने देखा होगा, आप न्यूज़ को देखते रहे, उसमें सब चीज़ें आती रहती हैं। ठीक है, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके सामने ये रहा। पंद्रह क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से किस देश ने अपोलो 11 मिशन की पचासवीं वर्षगांठ मनाई है? तो आपको पता ही होगा, बहुत आसान सा है, अपोलो 11 बता सकते हैं। चलिए इसका ऑप्शन पता ही है, काफ़ी फेमस मिशन था अपोलो, तो ये इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल, विभिन्न उप उपयोगकर्ताओं को टेलीफोन लाइनों लाइनों के माध्यम से एक साथ एक ही कंप्यूटर तक पहुंचने की अनुमति देने वाले कंप्यूटर टाइम शेयरिंग सिस्टम पर 1960 के दशक में कार्य करने वाले किस अमेरिकी कंप्यूटर वैज्ञानिक की हाल में निधन हो गया? ये सब करंट अफेयर है, थोड़ा सा पढ़िएगा तो काम हो जाएगा। और इसका सही आंसर है option number B, Fernando Corbato. ठीक है, ये हाल ही में इनकी निधन हुई है, ये कंप्यूटर साइंटिस्ट थे फर्नांडो कोलबाटो। तो ये डिफरेंट लोकेशन से कैसे कैसे इंटरप्रेट करना है उसको लेकर इन्होंने बताया था। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सत्रह, नेम द सर्टिफिकेशन, हिंदी में पढ़ता हूँ, दोनों पढ़ने में टाइम लग रहा है। उस प्रमाणीकरण का नाम बताइए जो स्वच्छता और पर्यावरणीय स्वामित्व के कुछ मानदंडों को पूरा करने वाले समुद्र तटों को एक अंतर्राष्ट्रीय मान्यता के रूप में दिया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो आंसर आपके स्क्रीन पे चारों ऑप्शंस दिख रहे हैं उसको हम बोलते हैं ब्लू फ्लैग। ये ध्यान रखिएगा, आजकल इन्वायरमेंट मतलब पर्यावरण से सवाल ज़्यादा पूछे जा रहे हैं क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग वगैरह काफ़ी चर्चे में, साइंस टेक्नोलॉजी से काफ़ी सवाल आते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चंस को आप देख के जरूर जाएंगे, एक सवाल एग्जाम में टकराने का चांसेस है। चलिए अब बाकी क्वेश्चंस के लिए आप क्या कर सकते हैं, TDA Test app download कर लीजिए। फेसबुक पर TDA Test page भी है और TDA Test का हमारा टेलीग्राम चैनल भी है, ताकि आपको पीडीएफ प्रोवाइड की जाए। और आप अपना खुद का रैंकिंग चेक करना चाहते हैं तो आप TDA Test app download कीजिए, वहाँ पे स्टडी मटेरियल में जाइए, ये सब चीज़ें आपको मिलेंगी और जितना ज़्यादा हो सके क्वेश्चंस आप वहाँ जाके सॉल्व कीजिए। चलिए अगला सवाल क्वेश्चन नंबर अट्ठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह ये है, मूल संगठन दलित पैंथर के संस्थापक का नाम बताइए जिनका हाल ही में निधन हो गया। दलित पैंथर अमेरिका में अफ्रीकी अमेरिकियों के ब्लैक पैंथर संगठन से प्रेरित एक युवा आधारित संगठन है। तो क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का ऑप्शन फटाफट पढ़ लीजिए आप लोग, और इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ये सब करंट अफेयर्स है, Raja Dhale. The right answer is Radha Raja Dhale. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर आगे बढ़ो भाई, हाँ ठीक है। <laughs> चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस, पाकिस्तान पंजाब के मुख्यमंत्री ने डैश में बाबा गुरु नानक विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का चार ऑप्शन फटाफट पढ़ लीजिए। तो जो सही आंसर है ननकाना साहिब। अभी आप लोगों ने सुना होगा पाकिस्तान के साथ गुरु, गुरु आ, क्या बोलते हैं गुरु नानक साहिब, गुरु नानक जयंती का पाँच सौ पचासवां वर्ष पर्व मनाया, प्रकाश पर्व मनाया गया। तो आप ध्यान रखिएगा, इन पाकिस्तान का और इंडिया को जो कॉरिडोर जोड़ता है उसको करतारपुर कॉरिडोर बोलते हैं। ये काफ़ी चर्चा में था, तो अच्छे से पढ़िए इसको, इससे आपको एक सवाल मिल सकता है। ठीक है, अगला सवाल है ये क्वेश्चन नंबर बीस के ऊपर।
और क्वेश्चन नंबर बीस आपके स्क्रीन पे रहा। अमेरिका के संघीय व्यापार आयोग ने निम्नलिखित सोशल मीडिया फॉर्म में से किस पर पाँच बिलियन डॉलर का जुर्माना लगाया? ये काफ़ी चर्चा में है ये। तो क्वेश्चन नंबर बीस का जो आंसर ऑप्शन नंबर सी, ये फेसबुक। फेसबुक काफ़ी समय से चर्चा में है। फेसबुक पे ये ब्लेम लगाया जा रहा था कि ये जो है डेटा डेटा लीक करते हैं यूजर का, और ये डेटा लीक करके जो पॉलिटिक्स, पॉलिटिकल जो चीज़ें होती हैं उसको अफेक्ट करते हैं, जैसे कि इलेक्शन। ऐसा ब्लेम लगा इनके ऊपर कि इन्होंने डेटा लीक करके, आप देखते होंगे कि आपके चॉइस का चीज़ आपको फेसबुक पेज पे दिखाया जाता है, तो ये डेटा को इंटरप्रेट करते हैं और आपको उस पॉलिटिकल पार्टी की तरफ मोल्ड करते हैं। तो ऐसा इनके ऊपर ब्लेम लगाया गया, जिसके कारण से पाँच बिलियन डॉलर का जुर्माना ठोका गया है। किसके ऊपर? फेसबुक के ऊपर। चलिए अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, और क्वेश्चन नंबर इक्कीस आपके स्क्रीन पे रहा। <clears throat> ओलंपिक रजत पदक विजेता का नाम बताइए जिसने सऊदी अरब के जेद्दा में आयोजित सुपर बॉक्सिंग लीग में लीग में अपने मुक्केबाजी के चौथे दौर में ऑस्ट्रेलियाई बिली डीब को हराकर डब्ल्यूबीसी अंतर्राष्ट्रीय वेल्टर वेट खिताब जीता, वेल्टर वेट खिताब जीता। तो इसका जो सही आंसर है, ऑप्शन पढ़ लीजिए फटाफट आप लोग। क्वेश्चन नंबर एक का जो सही आंसर, <clears throat> इक्कीस का सही आंसर है वो है option number A, Aamir Khan. तो अभी जो चैंपियनशिप हुआ था उसमें इन्होंने ये जीता, ठीक है, आमिर खान डब्ल्यूबीसी में। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर बाईस, देखिए वार्षिक इंडियन ऑयल स्पोर्ट्स कॉन्क्लेव में निम्नलिखित में से किसे sports person of the year चुना गया है? ये सब करंट अफेयर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बाईस का जो सही आंसर है वो है शरथ कमल, यानी शरथ कमल को sports person of the year चुना गया है। कहाँ पे चुना गया है? इंडियन ऑयल स्पोर्ट्स कॉन्क्लेव में, राइट। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर तेईस, क्वेश्चन नंबर तेईस क्या बोलता है? सार्वजनिक क्षेत्र के ऋणदाता का नाम बताइए जिस पर भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा आय मान्यता और परिसंपत्ति वर्गीकरण मानदंडों का पालन न करने, चालू खाते खोलने और संचालन के लिए आचार संहिता और बड़े क्रेडिट पर सूचना के केंद्रीय भंडार पर डेटा की रिपोर्टिंग के लिए सात करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया। ये भी काफ़ी चर्चा में, बैंक तो आजकल काफ़ी चर्चा में है ही। तो इसका है कि इसका आंसर है ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर बी, भारतीय स्टेट बैंक। अभी आपने एक और बैंक सुना होगा जो काफ़ी चर्चा में है, पीएमसी। इसके बारे में थोड़ा सा जान के रखिएगा। PMC Punjab and Maharashtra cooperative bank, ठीक है। इसमें लोगों को खाता सीज कर दिया गया था, फिर दस हज़ार की अनुमति दी गई, फिर बीस हज़ार, अभी चालीस हज़ार की मंथली निकासी की अनुमति दी गई है। तो इसको थोड़ा सा आप देख लीजिएगा, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अब आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर के ऊपर।
सवाल नंबर 24, name the country which will host the international shooting sports federation world cup stages from March 15 to 26 2020। 2020 में शूटिंग का फेडरेशन कप किस कंट्री में होस्ट किया जाएगा? तो इसका आंसर है इंडिया, भारत में ये होगा। ठीक है, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर पच्चीस, पच्चीस आपके स्क्रीन पे रहा, आप भी पढ़ते जाइए। उस भारतीय का नाम बताइए जिसने नीदरलैंड्स के एम्स्टर्डम में Dutch junior open squash tournament girls under 13 का खिताब जीता। फटाफट चारों ऑप्शंस पढ़ लीजिए आप, और इसका सही आंसर है अनाहत सिंह। ये अनाहत सिंह ने अंडर 13 ओपन स्क्वैश टूर्नामेंट जो कि नीदरलैंड्स के एम्स्टर्डम में हुआ था उसको इन्होंने जीता है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 26, क्वेश्चन नंबर 26 आपके स्क्रीन पे रहा। विश्व बैंक द्वारा केरल सरकार को प्राकृतिक आपदाओं और जलवायु परिवर्तन के प्रभावों के खिलाफ राज्य में लचीलेपन को बढ़ाने के उद्देश्य से रे-, रेजिलिएंट केरल परियोजना के लिए दी गई ऋण की राशि कितनी है? आपको पता होगा केरल में लास्ट टाइम काफ़ी बहुत बुरे पैमाने पे बाढ़ आई थी, तो उसी को मतलब रिलीफ के तौर पे आप बोल सकते हैं कि एक अमाउंट दिया गया था। तो इसका आंसर आप देख लिया फटाफट आप लोगों ने। तो क्वेश्चन नंबर 26 का जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी 250 मिलियन डॉलर। ठीक है, अगला सवाल, कौशिक गांगुली द्वारा निर्देशित बंगाली फिल्म का नाम बताइए जिसे सार्क फिल्म समारोह में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म के नाम फिल्म से सम्मानित किया गया। एकदम रिसेंट का, एकदम बहुत रिसेंट का न्यूज है। 27, क्वेश्चन नंबर 27 का ऑप्शन नंबर सी नगर कीर्तन। ठीक है, बहुत रिसेंट न्यूज है करंट अफेयर का। अगला सवाल 28, पूर्व ओलंपिक मुक्केबाजी स्वर्ण पदक विजेता और 4 वजन विश्व चैंपियन का नाम बताइए जिनका हाल ही में निधन हो गया। ये भी काफ़ी न्यूज में थे। तो 28 का option number A Pernell Whitaker, Pernell Whitaker. चलिए अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 19, 100 क्वेश्चन है, थोड़ा समय लगेगा ही, पेशेंस रखिए। क्वेश्चन नंबर 29, राइट 29 देखते हैं। 1971 के भारत पाक युद्ध में महावीर चक्र से सम्मानित और 1947 के हैदराबाद अभियानों में कीर्ति चक्र से सम्मानित सेवानिवृत्त लेफ्टिनेंट जनरल का नाम बताइए जिनका हाल ही में निधन हो गया। फटाफट ऑप्शन पढ़ लीजिए। तो 29 का option number A J S Gharia, ये थे जिनके भी डेथ हुई। अगला सवाल 30, डब्ल्यू एच ओ संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन और अन्य संयुक्त राष्ट्र एजेंसियों द्वारा हाल ही में जारी की गई रिपोर्ट का नाम बताइए। एक तो आप देखिए डब्ल्यू एच ओ का इसमें क्या क्या चीज़ आपसे पूछ सकता है, इसमें पूछ सकता है आपसे हेड क्वार्टर, ठीक है, हेड क्वार्टर किसका, इंटरनेशनल, जैसे डब्ल्यू एच ओ हो गया, ठीक है। और फूड सेफ्टी, फूड ऑर्गेनाइजेशन, ये डब्ल्यू एच ओ तो जेनेवा में है और फूड वाला जो है ये आपका रोम में है, ठीक है। उसी तरह आप ध्यान रखिएगा जितने भी इंटरनेशनल हेडक्वार्टर है उससे आपको एक सवाल बनता है। तो क्वेश्चन नंबर तीस का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी है, the state of food security and nutrition in the world. ये जो रिपोर्ट है इसका नाम है the state of food security and the nutrition in the world, ये इन लोगों ने मिलकर प्रोड्यूस किया, ठीक है। अब आइए question number thirty one, supersonic cruise missile BrahMos परीक्षण में एंटी शिप संस्करण को डैश में चांदीपुर में एक एकीकृत परीक्षण रेंज I T R से निकाल दिया गया। पहली बात तो ये बताइए कि चांदीपुर है कहाँ पे, ये चांदीपुर उड़ीसा में पड़ता है, ठीक है। चलिए ऑप्शंस पढ़ लीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का आंसर क्या हो जाएगा, उड़ीसा, ठीक है, ये आपसे पूछा गया था। अगला सवाल, भारत की सेनाओं और डैश ने मणिपुर, मतलब ये नेवल, ये एक्सरसाइज है, ठीक है, ये डिफेंस एक्सरसाइज, जैसे आपको पता होगा शौर्य किरण होता है, हैंड इन हैंड होता है, तो इस इस तरह के जो एक्सरसाइजेज हैं वो आपको ध्यान में होना चाहिए। इनसे एक सवाल आपको जरूर मिलता है। तो इसका आंसर क्या हो गया, म्यांमार। मतलब इंडिया और क्या बोलते हैं, भारतीय सेना और म्यांमार की सेना ने मिलके जो ऑपरेशन, जो एक्सरसाइज किया उसका नाम था सनराइज टू, ठीक है। जैसे शौर्य किरण नेपाल के साथ हम करते हैं, हैंड इन हैंड चाइना के साथ करते हैं, इसी तरह बहुत सारा एक्सरसाइज है, उसका आप ध्यान रखिएगा। देन क्वेश्चन नंबर क्या होगा भाई, ऊपर चलो वीर तुम बढ़े चलो। चलिए अगला सवाल क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, पूर्व ऑस्ट्रेलियाई कप्तान मार्क टेलर ने अपने खेल करियर में कई उपनाम लिए हैं, निम्नलिखित में से उनमें से एक नहीं था। मार्क टेलर का उपनाम जो लोग क्रिकेट के शौकीन होंगे उनको ये समझ में आ गया होगा, स्टम्पी उनका उपनाम नहीं था, ठीक है, बाकी सबके नाम से मार्क टेलर को जाना जाता है, ठीक है। चलिए अगला सवाल क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, अंतर्राष्ट्रीय मैच में भारत को हराने वाला पहला गैर स्टेट खेलने वाला देश कौन सा था? Which was the first non test playing, गैर टेस्ट खेलने वाला कौन कौन सा कब, ए, जिसने भारत को हराया, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर चौंतीस का जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी यानी श्रीलंका। अगला सवाल, Track and field star Carl Lewis ने उन्नीस सौ चौवालीस, उन्नीस सौ चौरासी में, चौरासी के ओलंपिक खेलों में कितने स्वर्ण पदक जीते? तो क्वेश्चन नंबर पैंतीस का जो सही आंसर है वो है तो ऑप्शन नंबर पैंतीस का I think C होगा, हाँ राइट, ऑप्शन नंबर सी क्या है, चार। अगला सवाल, रवि शास्त्री किस काउंटी के लिए खेलते थे? काउंटी क्रिकेट आपको पता होगा, इंग्लैंड और जो कैरेबियन कंट्रीज हैं वहाँ पे काउंटी क्रिकेट चलता है। तो आप देखते होंगे हमारे जो प्लेयर्स हैं जब कोई मैच नहीं रहता है या छुट्टी पे भी रहते हैं तो काउंटी खेल के आते हैं दूसरे प्लेयर्स के साथ मिलके। तो क्वेश्चन नंबर छत्तीस का जो आंसर है ऑप्शन नंबर ए ग्लामोर्गन, ठीक है, रवि शास्त्री ग्लामोर्गन के लिए खेलते थे। अगला सवाल, who was the first Indian to win the world amateur billiards title? विश्व एमेच्योर बिलियर्ड्स खिताब जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का जो सही आंसर है वो option number two Wilson Jones, ठीक है। अगला सवाल थर्टी एट, चार सौ मीटर दौड़ में एशियाई खेलों का स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का जो सही आंसर है option number C Kamaljeet Sandhu, ठीक है। अब थोड़ा सा फास्ट करते हैं हम लोग। अगला सवाल, खड़गा प्रहार प्रशिक्षण अभ्यास भारतीय सेना द्वारा डैश में सेना की खड़गा कोर की विभिन्न इकाइयों द्वारा किया जाता है। अंबाला में स्थित भारतीय सेना की दो कोर को खड़गा कॉर्प के नाम से जाना जाता है, जो उन्नीस सौ पचासी में अंबाला में तैनात थी। तो देखिए किसके द्वारा होगा ये, थर्टी नाइन का आंसर क्या होगा बताइए? पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, जम्मू एंड कश्मीर, क्या होगा जल्दी बोलिए। तो थर्टी नाइन का आंसर क्या हो जाएगा? पंजाब। जैसे ही आपको ये समझ में आया अंबाला हो गया तो थोड़ा सा गेस भी कर सकते हैं कि पंजाब का ही रेजिमेंट होगा, पंजाबी सेना होगी। अगला, भारतीय सेना ने ऑपरेशन डैश के तहत ओमान की खाड़ी में जहाज आईएनएस चेन्नई और सुनैना को तैनात किया। इसने क्षेत्र में कुछ घटनाओं के बाद फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी के माध्यम से पार करने वाले भारतीय ध्वजवाहकों को फिर से आश्वस्त करने का लक्ष्य रखा। आपको पता है सोमालिया तरफ से आने वाले जो भी जहाज होते हैं उनको लूट का खतरा होता है, तो उसी को बचाने के लिए ये एक प्रोग्राम किया गया है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर थ्री, जिसको हम बोलते हैं संकल्प, ठीक है, इसका आंसर है संकल्प। अगला सवाल, बीसी रॉय अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? आपको पता ही होगा, ये मेडिसिन के क्षेत्र में दिया जाता है। ये डॉक्टर बीसी रॉय नाम है इनका, बंगाल में इनके नाम का क्लिनिक भी है। ऐसा कहा जाता है कि डॉक्टर बीसी रॉय मरीज को छू के बताते थे कि क्या बीमारी है, और मरीजों का ऐसा मानना था कि जब वो गले लगाते थे तो आधी बीमारी वहीं दूर हो जाती थी। कितना सच है कितना झूठ मुझे नहीं पता, क्योंकि मैं बंगाल में पढ़ा हूँ, पढ़ाई की है, तो ये मैंने सुना था। अगला question number forty two, then question number forty two के ऊपर आइए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू आपके स्क्रीन पे रहा।
पुलित्जर पुरस्कार किस वर्ष स्थापित किया गया था? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 42 का आंसर होगा नाइनटीन नाइन, नाइनटीन एटीन। ठीक है, तो ये जर्नलिज्म, ये ध्यान रखिएगा, ये जर्नलिज्म के क्षेत्र में दिया जाता है। जो जर्नलिज्म के क्षेत्र में मतलब आप बोल सकते हैं कि पत्रकारिता, ठीक है, पत्रकारिता के क्षेत्र में इसको दिया जाता है। अगला, Gandhi peace prize for the year 2000 was awarded to the former president of South Africa along with, South Africa के प्रेसिडेंट के साथ और किसको दिया गया? तो इसका सही आंसर है सी, ग्रामीण बैंक ऑफ बांग्लादेश, इसको दिया गया था। ठीक है, आपको पता होगा कि इसके जो फाउंडर थे जिन्होंने माइक्रो इकोनॉमिक्स जो बांग्लादेश के थे, इनको नोबेल प्राइज भी दिया गया था। अगला सवाल बहुत पहले, क्वेश्चन नंबर 44, और क्वेश्चन नंबर 44 आपके स्क्रीन पे आ रहा है। बॉल पॉइंट पेन का आविष्कार किसने किया था? तो बायरो ब्रदर्स, बायरो बीरो ब्रदर्स जो थे जिन्होंने बॉल पेन, बॉल पेन का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, forty five, question number forty five आपके स्क्रीन पे रहा। किस दशक में पहला ठोस राज्य एक, एक, एकीकृत सर्किट प्रदर्शित किया गया था? तो 45 का जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए 1950। In which decade was the first solid state integrated circuit demonstrated? ठीक है, 1950। अगला सवाल, Which of the following parameters, निम्नलिखित में से कौन सा पैरामीटर पदार्थ की थर्मोडायनामिक स्थिति को चिन्हित नहीं करता है? तो 46 का सी, वर्क, कार्य से पता नहीं चलता है कि उसका थर्मोडायनामिक स्टेट क्या है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, one nanometre is equals to, question number सैंतालीस का option number A, ten to the power minus nine, ये ऐसा है ten to the power minus nine metre. अगला क्वेश्चन नंबर 48, एक निकाय के संवेग के परिवर्तन की दर परिमाणी के, सॉरी, परिमाणी के डैश बराबर है, यानी 48 का जो ऑप्शन है वो सी, ठीक है, किसके बराबर है? बल। अगला, हम्म, ठीक है, इसको मतलब यही करते हैं, ये आपका जो डिस्क्राइब होता है F equals to M A, वो Newton second law of motion बोलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर 49, और क्वेश्चन नंबर 49 आपके स्क्रीन पे ये रहा, पढ़िए आप लोग फटाफट। परमाणु जिसके प्रोटॉन की संख्या एक समान है लेकिन न्यूट्रॉन की संख्या अलग अलग है, इसे किस रूप में जाना जाता है? तो 49 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 आइसोटॉप। दो होता है isotope and isobar, same atomic number different mass number, different mass number same atomic number, isobar and isotope, ठीक है। अगला question 50, radioactivity was discovered by, question 50, radioactivity किसने डिस्कवर की थी? बेक्यूरेल, ठीक है, बेक्यूरेल ने डिस्कवर की थी रेडियो एक्टिविटी, रेडियो धर्म धर्मिता की खोज। अगला क्वेश्चन नंबर इक्यावन, फटाफट करते जाते हैं हम लोग। मिट्टी परत में अधिकतम पाया जाने वाला तत्व है, मिट्टी के परत में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो यह है ऑक्सीजन, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर बावन, फिफ्टी टू आपके स्क्रीन पे रहा।
सहतूत फल है, सहतूत क्या है? फल, सहतूत का फल क्या है? अच्छा, सहतूत के फल को क्या कहा जाता है? तो क्वेश्चन नंबर बारह का ऑप्शन हो गया आपका सोरोसिस। सहतूत फल होता है, अपने गांव में देखा होगा आप लोगों ने। जीवों में डूब जीवों में डूबने से होने वाली मृत्यु के निदान में निम्नलिखित समूह में से कौन सा महत्वपूर्ण है? फटाफट पढ़िए। Question number fifty three, answer number क्या हो जाएगा इसका? लाइकेन, प्रोटोजोआ, डायटम। ठीक है, डायटम होगा इसका आंसर। अगला सवाल, रेगिस्तान पौधे आमतौर पर क्या होते हैं? डेजर्ट प्लांट्स आर जनरली, पढ़िए, चार ऑप्शंस दिए, फटाफट पढ़िए। क्वेश्चन नंबर 54 ऑप्शंस पढ़ लिया आप लोगों ने, सही आंसर गूदेदार पौधा। ठीक है, अगला सवाल, मानव गुर्दा में पथरी के बनने के लिए निम्नलिखित में से क्या जिम्मेदार है? पथरी आप सुनते होंगे, पथरी का ऑपरेशन वगैरह होता है, सुनने में आता होगा आपको, तो बताइए क्या जिम्मेदार है, फटाफट पढ़िए। Calcium acetate, calcium oxalate, calcium acid, sodium acetate, sodium benzoate. और इसका सही जवाब है क्वेश्चन नंबर पचपन का option number B, calcium oxalate, इसके कारण ही पथरी बनता है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स, चलिए फटाफट पढ़िए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स आपके स्क्रीन पे रहा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स पढ़ लिया आप लोगों ने। विश्व के किस संप्रभु देश का पहला लिखित संविधान है? तो ये आपको यहाँ, यहाँ पढ़ना होगा, हम लोग पढ़ते हैं borrowed feature of Indian constitution. जैसे हम लोगों ने DPSP, directive principle of state policy कहाँ से लिया था, ठीक है। देन इसके बाद डीपीएसपी के बाद हम पढ़ते हैं कि लिखित संविधान, सिंगल सिटीजनशिप, देन आपका fundamental rights, fundamental duties, commerce and trade, ठीक है, ये सब चीज़ों ने हमने कहाँ से लिया था, तो इससे एक सवाल बार बार बनता है, ठीक है। तो जो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स हो गया उसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी यूएसए। प्रेसिडेंट का कॉन्सेप्ट कहाँ से लिया, पार्लियामेंट का कहाँ से लिया, वाइस प्रेसिडेंट का कहाँ से लिया, इसको आप लोग एक बार देख लीजिएगा। आइए क्वेश्चन नंबर संतावन के ऊपर, कर्नाटक की संसदीय लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? संतावन का सी अट्ठाईस। अगला सवाल, शक्ति संरचना का वह रूप जिसमें शक्तियां प्रभावी रूप से व्यक्तियों द्वारा परिवारों के एक गुट के साथ होती हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? तो ये पढ़िए, जिन लोगों का फिलोसफी वगैरह होगा उनको बेहतर समझ में आ रहा होगा। तो इसका जो 58 का आंसर हो गया सी, ओलिगार्ची, कुलीन तंत्र बोलते हैं इसको, ठीक है। अगला सवाल, हरियाणा की संसदीय सीटों की संख्या कितनी है? 59। 59 का क्या हो गया ए, यानी कितना हो गया दस। अगला सवाल, भारत का कौन सा पड़ोसी देश विश्व में अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो साठ का क्या होगा अफगानिस्तान। ये कॉमन सा है, सुनते भी है, फिल्म में भी देखते हैं, अफगानिस्तान अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। अगला क्वेश्चन नंबर इकसठ, सिक्सटी वन, क्वेश्चन नंबर इकसठ पढ़िए फटाक से।
भारत ने किस देश के साथ अपने सीमावर्ती नक्शे का आदान प्रदान किया था? तो इसका सही आंसर बता सकते हैं, फटाफट पढ़िए चार ऑप्शन, और इसका आंसर है डी। इसका एक चीज़ पढ़ लीजिएगा, इसका अमेंडमेंट कौन सा अमेंडमेंट के तहत ये हुआ था, ये 2017-18 की बात है आई थिंक, मुझे ठीक से याद नहीं है, 17-18 अमेंडमेंट नंबर पढ़ लीजिएगा, 110 समथिंग कुछ है अमेंडमेंट, जिसके तहत दो अमेंडमेंट पढ़िए, एक बांग्लादेश वाला और दूसरा जीएसटी बिल। जीएसटी किस अमेंडमेंट के तहत आया था। अगला क्वेश्चन नंबर 61 हो गया, 62 62 पे आइए। संगमरमर चट्टानों को किस श्रेणी में रखा जाता है, यानी संगमरमर चट्टान किस श्रेणी में आते हैं? तो क्वेश्चन नंबर बासठ का जो सही आंसर है वो मेटामॉर्फिक रॉक बोलते हैं इसको। और आपको पढ़, आपको ये पता होना चाहिए इग्नियस, अग्नेय, सेडिमेंट्री, अवसादी और मेटामॉर्फिक ये बनते कैसे हैं, इनका एग्जाम्पल आपको ध्यान में रखना है कि ये बनते कैसे हैं और इनका क्या क्या एग्जाम्पल है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ, सिक्सटी थ्री, डैश में डैश ने चंदेरी में राजपूतों को हराया था। 1528 के युद्ध, चंदेरी का युद्ध बोलते हैं उसको, राजपूतों को हराने वाला कौन था इन चार ऑप्शंस में से? फटाक से पढ़िए चार ऑप्शन, और ऑप्शन नंबर डी बाबर ने चंदेरी के युद्ध में 1528 में राजपूतों को हराया था। अगला सवाल, सूफियों के किस संप्रदाय ने योग को अपनाया था? क्वेश्चन नंबर चौंसठ आपके स्क्रीन पे रहा, और चौंसठ का ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन हो जाएगा सी, चिश्ती। क्वेश्चन ऑप्शन आप लोग पढ़ते जाइएगा फटाफट। चिश्ती, कादरी, सत्तारी, चिश्तियों ने योग को अपनाया था। अगला सवाल, सूफीज्म क्या होता है ना, जैसे आप जब इस्लाम पढ़िएगा तो उसमें आपको दो चीज़ें हैं, एक शिया है और एक शिया है और एक सुन्नी है। तो ये इनकी आपस में बहुत दुश्मनी है। जैसे इनका मानना है कि मोहम्मद पैगम्बर साहब का जो बेटा था अली, उसका सुन्नियों का मानना है कि शियाओं ने ही उनके बेटे को बगदाद भेजा था तो उनकी डेथ हुई थी। तो इसी के लिए जो मुहर्रम मनाते हैं शिया लोग उस दुख को मतलब मनाते हैं कि हमारे कारण, ऐसा उनका मानना है। और ये शिया सुन्नी से हटके एक संप्रदाय है इनके अंदर, जो लड़ाई झगड़ा वगैरह कुछ नहीं, इनका मानना है कि भजन कीर्तन कीजिए, मतलब गाना गाते रहिए और गाना के थ्रू या भगवान खुदा अल्लाह को प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन नंबर पैंसठ, पैंसठ आपके सवाल पे, तराइन का दूसरा युद्ध है तो बहुत आसान सा है। तराइन का दूसरा युद्ध का किसके बीच लड़ा गया था? तो option number B Jaichand and Mohammad Ghori, Jaichand and Mohammad Ghori के बीच में लड़ा गया था। यानी पैंसठ का, सॉरी सॉरी जयचंद नहीं, गलत हो गया, सॉरी, इसका सही आंसर है मोहम्मद गोरी एंड पृथ्वीराज चौहान, ठीक है। मोहम्मद गोरी एंड पृथ्वी, जयचंद तो जिनको धोखेबाज के तौर पे जाना जाता है, सॉरी ये गलत जवाब हो गया। सही आंसर है मोहम्मद गोरी एंड पृथ्वीराज चौहान। तो पैंसठ का हो गया डी। अब आइए क्वेश्चन नंबर छियासठ के ऊपर, गुरु गोविंद सिंह की समाधि कहाँ स्थित है? तो छियासठ का आंसर थ्री, गुरु गोविंद सिंह की समाधि है नांदेड़ में स्थित, ठीक है, छियासठ का थ्री नांदेड़। अगला, क्वेश्चन नंबर 67 और क्वेश्चन नंबर 67 आपके स्क्रीन पर है, बुध सूर्य से डैश ग्रह है। सीक्वेंस आपको पता होगा, इस तरह से ग्रहों का सीक्वेंस ध्यान रखिएगा। सबसे पहले आता है सूरज आता है, then Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, ऐसे करके सीक्वेंस आता है, ठीक है। तो पूछा जा रहा है Mercury is the dash planet of the sun. Mercury जो है वो सूरज से कौन सा प्लेनेट है, तो बताइए। तो ये आप लोग बता सकते हैं, ये पहला प्लेनेट है, ठीक है। अभी मैंने बताया आपको Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus ऐसे करके आता है, ठीक है। अगला दुधवा टाइगर रिजर्व, आसान सा सवाल, दुधवा टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर 68 का ऑप्शन नंबर बी उत्तर प्रदेश। इस तरह से आप ध्यान रखिए। कर्नाटका में कौन सा है? कर्नाटका में एक है बंदीपुर है, बहुत फेमस है बंदीपुर, और दूसरा क्या है बानेर, बानेर घाटा। बानेर घाटा ये 1973 में जो टाइगर प्रोजेक्ट आया था ना, टाइगर प्रोजेक्ट, तो उसके तहत इसको बनाया गया था। बंदीपुर कर्नाटका से लगभग 200 किलोमीटर की दूरी पे है, ठीक है। Then Chhattisgarh में कोई फेमस ये नहीं है। Then पश्चिम बंगाल में आप देखिएगा तो डुअर्स बोल के है, और then Sundarban तो आपको पता ही है, ठीक है, सुंदर रॉयल बंगाल टाइगर के लिए। चलिए अगला सवाल, गंगा सागर मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? 69 का 3 वेस्ट बंगाल में गंगा सागर मेला का आयोजन किया जाता है, ठीक है। अगला सवाल, आगे जाओ भाई। ओके, क्वेश्चन नंबर 70, 70 दिख रहा है आप लोगों को। चलिए, निम्नलिखित में से क्या ऊर्जा का अक्षय स्रोत है? अक्षय स्रोत मतलब रिन्यूएबल, जिसको बार बार रिन्यू किया जा सकता है। तो 70 का क्या हो गया? 3, विंड एनर्जी, विंड एनर्जी को बार बार रिन्यू किया जा सकता है। आइए क्वेश्चन नंबर 71 के ऊपर, 71, डैश सीजन is when, जब सूर्य भूमध्य रेखा के बिल्कुल ऊपर होता है तब कौन सा मौसम होता है? तो 70 का जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, वसंत ऋतु होता है। जब सूर्य भूमध्य सागर, भूमध्य रेखा के ठीक ऊपर होता है, भूमध्य रेखा मतलब क्या होता है? इक्वेटर, ठीक है, ऐसे अर्थ होता है, आपको पता ही होगा। लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड हम लोग देखते हैं, और आपका इक्वेटर होता है, पोल होता है, ठीक है। अर्थ कितने दूरी पर टिल्ट किया हुआ है ये आपको पता होना चाहिए। डे नाइट कैसे होते हैं ये आपको पता होना चाहिए। Then जो अपना स्फीयर है, troposphere, stratosphere, mesosphere, ionosphere, exosphere, तो कितने डिस्टेंस पे है और किसके अंदर क्या क्या हलचल होता है ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो इससे एक सवाल बनता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया? स्प्रिंग, यानी इक्वेटर के ऊपर जब सन होता है तो बसंत ऋतु होती है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 72, यानी क्वेश्चन नंबर 72 का आंसर आपके <coughs> क्वेश्चन नंबर 72 का क्वेश्चन देखिए, birth rate in a country is defined as, options पढ़िए आप लोग, फटाफट पढ़िए ऑप्शंस।
ये पता ही होगा, आसान सा है। Number of birth per thousand in year, यानी एक हज़ार जन्मों एक वर्ष में प्रति एक हज़ार जन्मों पे बर्थ रेट बोलते हैं। अगला सवाल question number thirteen, question number seventy three, पढ़िए फटाफट। दुनिया के सबसे बड़े भूतापीय क्षेत्र जिसमें बाईस भूतापीय ऊर्जा संयंत्र है, the geyser कहाँ स्थित है? बहुत बार पूछा जा चुका है सवाल, बहुत बार रिपीट हुआ है। The geyser के नाम से फेमस है, बताइए। इसका सही आंसर है San Francisco, San Francisco. Question number seventy four, विश्व में सबसे बड़ा महाद्वीप कहाँ है, मतलब कहाँ स्थित है या कौन सा है? तो 74 का ऑप्शन नंबर डी, ये क्या है? एशिया। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया। 75, 1912 में चांदनी चौक दिल्ली से लॉर्ड हार्डिंग के जुलूस गुजरने के दौरान निम्नलिखित में से कौन बम फेंकने में शामिल थे? किन्होंने बम फेंका था, ये आपको सवाल पूछा जा रहा है। जरा पढ़िए तो ऑप्शंस को फटाफट। देखिए, बसंत कुमार विश्वास शामिल थे, अवध बिहारी शामिल थे, अमीर चंद शामिल थे, यानी ऑप्शन नंबर क्या होगा? बी। तीन लोग शामिल थे, बसंत कुमार विश्वास, अवध बिहारी और अमीर चंद। तो इसका आंसर होगा option number B. Question number seventy five option number B. अब आइए seventy six, who defended Alimpur bomb मामले में अरविंदो घोष का बचाव किसने किया था? क्वेश्चन नंबर छिहत्तर का option number A Chittaranjan Das. ठीक है, अगला सवाल, एकमात्र भारतीय राजकुमार जिसने भारत के भीतर और बाहर घूर्णन आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया। तो क्वेश्चन नंबर 77 का जो आंसर आपके सामने है, फटाफट पढ़िए। राजा अरविंद अरिंदम सिंह, राजा हरि सिंह, राजा राजकुमार, राजा महेंद्र प्रताप। तो इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 77 का है ऑप्शन नंबर डी, राजा महेंद्र प्रताप। अगला सवाल, गदर आंदोलन की स्थापना किसने की थी? क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, अच्छा से पता है आप लोग को, लाला हरदयाल ने गदर आंदोलन की स्थापना की थी। अगला, 1913 के आसपास भारतीय सिपाही और क्रांतिकारियों द्वारा विद्रोह की कोशिश किसने की थी? 1913, देखिए विद्रोह तो अठारह सौ सत्तावन में मंगल पांडे के द्वारा हो गया था, तो इसमें ध्यान रखिएगा कि लखनऊ में किसने किया था, झांसी में किसने किया था, दिल्ली में किसने किया था, बिहार के बिहार में जगदीशपुर में बाबू कुंवर सिंह ने किया था, कैंपबेल ने लखनऊ का इसको दबाया था, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई थी। ठीक है, किन किन लोग, कौन कौन से लोग इन्वॉल्व थे और किसने किसने दबाया था, ठीक है, ये आप ध्यान में रखिएगा, इससे आपको एक सवाल बनता है। तो 79 का जो आंसर हो गया option number C, Rash Behari Bose. ठीक है, 79 का option number C, Rash Behari Bose. अब आइए क्वेश्चन नंबर 80, आर्थिक विकास आमतौर पर डैश के साथ जोड़ा जाता है। आर्थिक विकास आमतौर पर डैश के साथ जोड़ा जाता है। क्वेश्चन नंबर 80 का आंसर बताइए फटाक से। डिफ्लेशन, इन्फ्लेशन, स्टैगफ्लेशन, हाइपर। इसका सही आंसर है इन्फ्लेशन के साथ ही आर्थिक विकास जोड़ा जाता है। अगला सवाल, ग्रासलैंड को पंपास कहा जाता है। ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। जैसे जितने भी ग्रासलैंड्स हैं ना, ग्रासलैंड्स जो अमेरिका में है, जो अफ्रीका वगैरह में है, पंपास है, वेल्स हैं, दो तो फेमस है, एक पंपास है एक वेल्ड। तो ये ध्यान रखिएगा, इनसे सवाल पूछा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 81 का जो आंसर है वह साउथ अमेरिका, यानी जो पंपास है वो कहाँ पाए जाते हैं? साउथ अमेरिका में पाए जाते हैं। Then question number 82, 82 पे आइए। भारत की संसद की सबसे बड़ी समिति कौन सी है? तो 82 का देख लीजिए, पब्लिक लोक लेखा सबसे बड़ी समिति जो होती है एस्टिमेट्स कमेटी, यानी प्रकलन समिति जो सबसे बड़ी होती है, ठीक है। यानी 82 का ऑप्शन नंबर क्या हो गया? 82 का ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल 83, थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ, ठीक है। मरियाना ट्रेंच कहाँ पे स्थित है? 83 मरियाना ट्रेंच जो है वो आपको पता ही होगा, पैसिफिक ओशन में स्थित है, मरियाना ट्रेंच पैसिफिक ओशन। अगला सवाल, हु वाज द बंगाल के पहले गवर्नर? हाँ ये ध्यान रखिए, बंगाल का पहला गवर्नर, गवर्नर जनरल, देश का पहला governor general, last governor viceroy, ठीक है। कैनिंग से लेके सबसे पहले आप लूसेंट में पढ़िएगा तो कैनिंग ही मिलेगा। कैनिंग से लेके माउंट बेटन तक बीच में जो आपके ये है क्या बोलते हैं वारन हेस्टिंग वगैरह सब क्या क्या पोस्ट पे लोग थे, ये आपको ध्यान रखना है। तो क्वेश्चन नंबर 84 का आंसर हो गया option number D Warren Hasting, ठीक है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 85, और क्वेश्चन नंबर 85 आपके स्क्रीन पे ये रहा। <clears throat> वैदिक काल में राजा द्वारा प्रजा से वसूल किए जाने वाले कर को क्या कहते थे? तो इस कर का नाम है बाली। ये पीसीएस एग्जाम में भी पूछा जा चुका है, ठीक है। कर यानी टैक्स जो वसूलते थे इसका नाम है बाली। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 86, और 86 आपके स्क्रीन पे ये रहा, पढ़िए। दादा साहब फाल फाल्के पुरस्कार की पहली महिला प्राप्तकर्ता कौन थी? तो 86 का ये आपको पता है, लूसेंट के पीछे जो पिंक कलर में दिया हुआ है मिसलेनियस, उसको पढ़िएगा तो काम हो जाएगा, देविका रानी। क्वेश्चन नंबर 87, अधिकांश चोल मंदिर किसको समर्पित समर्पित थे? तो 87 का ऑप्शन नंबर बी, चोल मंदिर जो थे वो ज़्यादातर शिव को। चोल कहाँ के थे? साउथ के राजा थे, ठीक है, चोल। और साउथ से क्या क्या बनता है आपका क्वेश्चन, चोल से रिलेटेड बनता है। और जो आपका चोला डायनास्टी जिसको बोलते हैं आप, और दूसरा आपका महाबलीपुरम से रिलेटेड काफ़ी सवाल आज कराते हैं, ठीक है। यूनेस्को हेरिटेज में आता है वो, सेवन पगोडास जो से सात रथ जिसको बोलते हैं, उससे सवाल पूछे जाते हैं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 88, और क्वेश्चन नंबर 88 आपके स्क्रीन पे रहा। गुप्त काल में सबसे अधिक संख्या में कौन से सिक्के जारी किए गए थे? तो अट्ठासी का जो आंसर हो जाएगा गोल्ड कॉइन। गुप्ता डायनास्टी में सबसे ज़्यादा गोल्ड कॉइन जारी किया गया था, ठीक है। अगला question number twenty sorry eighty nine eighty nine है, बुद्ध ने अपने पहले उपदेश का प्रचार कहाँ किया था? तो 89 का जो सही जवाब है वो सारनाथ। बुद्ध ने सबसे पहला उपदेश अपना सारनाथ में दिया था। अब देखिए चार बुद्धिस्ट काउंसिल हुए थे, ठीक है, राजगिरी, पाटलिपुत्रा और जो जम्मू एंड कश्मीर और एक है, चार जो ये हुए थे, क्या बोलते हैं उसको, जिसमें जो चेयरमैन थे अशोका, काला अशोका, अजातशत्रु और कनिष्का, ठीक है। ये कब कब हुए थे ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। राजगिरी, वैशाली, पाटलिपुत्रा और कश्मीर, ये चार हुए थे, ठीक है। और उसके जो चेयरमैन थे वो ध्यान में रखिएगा, इससे एक सवाल आपको बनता है, ठीक है। अगला ये नाइन्टी, क्वेश्चन नंबर नाइन्टी आपके स्क्रीन पे है, क्वेश्चन नंबर नाइन्टी पढ़िए फटाफट। निम्नलिखित में से कौन सा भूमिगत जल की क्रिया का परिणाम नहीं है? तो नब्बे का आंसर क्या हो जाएगा? फ्योर्ड। फ्योर्ड जल का जो अंदरूनी भूमिगत जल की प्रक्रिया का परिणाम नहीं है, ठीक है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 91 और क्वेश्चन नंबर इक्यानवे आपके स्क्रीन पे रहा। भारत में आमतौर पर तीन संसदीय सत्र होते हैं, यानी बजट सत्र, मानसून सत्र और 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 अभी जो चल रहा है विंटर सत्र, जिसमें कश्मीर का इशू 370 काफ़ी जोर शोर से उठाया जा रहा है and SPG protection of Gandhi family, ये दो मुद्दे काफ़ी चल रहे हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 91 का सी हो गया। अब आइए क्वेश्चन नंबर बानवे के ऊपर। भारतीय संविधान के अनु-, अनुच्छेद 21 में जीवन के अधिकार के साथ डैश भी शामिल किया गया है। आप क्या कीजिएगा, 14 से लेकर 32 तक आर्टिकल याद रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे एक सवाल बनते ही बनते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 92 का आंसर आपको तो अभी तक आ भी गया होगा। इसका सही आंसर है right to water, right to food, right to health, यानी चारों के चारों सही विकल्प है, सॉरी तीनों के तीनों सही विकल्प है, तीनों ही इसमें ऐड किए गए हैं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 93 और 93 का सवाल आपके इस होम रूल आंदोलन के एक नेता का नाम बताइए। तो 93 का होम रूल सबसे ज़्यादा फेमस जो थी एनी बेसेंट, ठीक है। और एनी बेसेंट यही थी फर्स्ट लेडी बोल सकते हैं कांग्रेस की प्रेसिडेंट। तो आप ध्यान में रखिएगा कांग्रेस प्रेसिडेंट थी ये सबसे पहली। और सबसे पहले मुस्लिम कांग्रेस प्रेसिडेंट कौन थे? सैयद तैयब जी। और महात्मा गांधी एक ही बार कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने थे 1914 बेलगम सेशन में, तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर 94 और 94 आपके स्क्रीन पे ये रहा।
श्याम जी कृष्ण वर्मा ने इंडियन होम रूल सोसाइटी का स्थापना कहाँ करी थी? तो श्याम जी कृष्ण वर्मा, ये क्वेश्चन आप पहले भी इसको टकरा चुके होंगे, ये BPSC में भी आ चुका है। क्वेश्चन नंबर 94 का ऑप्शन नंबर ए लंदन में किया था इन्होंने, ठीक है। अगला सवाल 95, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, इस सिद्धांत को प्रस्तुत करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो 95 का ऑप्शन नंबर कौन था? ये कॉपरनिकस ने सबसे पहले बताया था कि पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ घूमती है, ठीक है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 96, विच निम्नलिखित में किस दिन विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है? टाइपिंग मिस्टेक है। भारत में राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर कौन सा? Question number 97 option number C मतदाता दिवस ये 25 सी नहीं 25 जनवरी होता है, वोटर्स डे बोलते हैं इसको, ठीक है। और 24 जनवरी को होता है अपना नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, ठीक है। तो ये हो गया आपका 97 का डी। अब आ जाइए 98 के ऊपर। How many states have initiated Janani Suraksha Yojana? Janani Suraksha Yojana कितने राज्यों ने शुरू की है? तो 98 का जो आंसर है वो है सी, 10 राज्यों ने ये योजना शुरू की है। 99 बिहार दिवस कब मनाया जाता है? 99 का बी, बिहार दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको अच्छे से पता होगा, अपना बिहार 21 मार्च, ठीक है। अगला लास्ट सवाल, बिहार में पहला दूरदर्शन केंद्र कब स्थापित किया गया था? तो इसका ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ बेरासी में, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ ही इसको यहाँ पर रोकते हैं, फिर अगले दिन नए सेट के साथ आएंगे। डेली आपको एक एक सेट कराया जाएगा। तब तक आप क्या कीजिए, TDA Test app को डाउनलोड कीजिए और यहाँ जाके जितना ज़्यादा हो सके क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, ठीक है। Wish you good all the best, good luck.